हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के आज की इस नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि IndiGo Airlines की तरफ से आप सभी लोगों के लिए एक लेटेस्ट जानकारी शेयर की गई है। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि IndiGo Airlines ने ये बताया है कि वो अब यहाँ पर 32 International डेस्टिनेशन के लिए अपनी फ़्लाइटों की शुरुआत कर रही है। इससे पहले IndiGo Airlines 26 International डेस्टिनेशन पर अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करती थी, लेकिन अब वो यहाँ पर इस साल से 26 की जगह 32 International डेस्टिनेशन के लिए अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट कर रही है। आपको बताते चले कि इस एयरलाइंस ने पिछले महीने ये अनाउंसमेंट किया था कि वो नैरोबी के लिए, इसके अलावा जकार्ता के लिए मुंबई एयरपोर्ट से अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट कर चुकी है। और साथ ही साथ उसने यहाँ पर यह भी बताया था कि तबलिसी जो कि जॉर्जिया में है, उस देश के लिए भी दिल्ली एयरपोर्ट से अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट कर चुकी है। इसके बाद अब यहाँ पर इसने ये अनाउंसमेंट कर दिया है कि वो अगस्त और सितंबर महीने से हांगकांग, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान और अजरबैजान के लिए भी अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट कर रही है। आपको बताते चले कि कोविड नाइन्टीन से पहले ये अपनी फ़्लाइटों को इन देशों के लिए भी ऑपरेट करती थी, लेकिन कोरोना आने के बाद इसने इन सभी देशों के लिए अपनी फ़्लाइटों को बंद कर दिया था। लेकिन अब यहाँ पर फिर दोबारा से साल 2023 के अगस्त और सितंबर महीने से ये इन सभी देशों के लिए अपनी फ़्लाइटों को दोबारा से ऑपरेट कर रही है। तो दोस्तों, ये एक अच्छी खबर है उन सभी पैसेंजर्स के लिए जो लोग बाकू, हांगकांग और दूसरे देशों के लिए IndiGo Airlines से ट्रैवल करके जाना चाहते थे। तो अब इन सभी लोगों के लिए ये एयरलाइंस कंपनी ने अगस्त और सितंबर महीने से अपनी फ़्लाइटों को शुरू करने का अनाउंसमेंट कर दिया है। ये इस वक्त की एक लेटेस्ट खबर थी आप सभी लोगों के लिए, जिसकी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिली है। ऐसी और लेटेस्ट खबर को यदि आप रेगुलर बेसिस पर देखना चाहते हैं तो चैनल के साथ ज़रूर बने रहें और ये जानकारी यदि आप लोगों को काम की लगी हो तो इस न्यूज़ को ज़रूर लाइक कर दें। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम आपको रेगुलर बेसिस पर एयरलाइंस और ट्रैवलिंग से आने वाली सारी लेटेस्ट खबरों की न्यूज़ देते रहते हैं।